सो, अभी हम डिस्कस करेंगे operators. जो लास्ट वीडियो में जो कुछ बच गया था उसको हम अभी डिस्कस करेंगे। बट कोई operator का पहले वाला वीडियो नहीं देखा है तो यहाँ पे देखना आई बटन पे लिंक आ रहा होगा, पहले operator का फर्स्ट पार्ट देख लेना एंड then इस सेकंड पार्ट पे आना। सो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम करते यही है कि एक न्यू फोल्डर बनाते हैं जिसका नाम हम यहाँ पे टाइप कर देते हैं video underscore nine and enter कर देते हैं। और इस वीडियो अंडरस्कोर नाइन में एक फाइल बनाते हैं मेन डॉट go और एंटर कर देते हैं। सो ये हमारे एक न्यू फाइल बनी है और यहाँ पे हम बेसिक सा कोड टाइप कर देते हैं, जैसे कि हो जाएगा पैकेज मेन। फिर यहाँ पे हमको टाइप करना पड़ेगा import F M T. So package main के बाद हम यहाँ पे टाइप कर देते हैं इंपोर्ट एफ एम टी और यहाँ पे हम टाइप करते हैं function main parenthesis and then यहाँ पे हम ब्रैकेट दे देते हैं। सो, अब हमें करना ये होगा कि इसको वर्क स्पेस में हमको ऐड करना होगा। सो, फाइल पे क्लिक करेंगे, add folder to work space पे क्लिक करेंगे एंड then हम ये जो वीडियो नाइन है इसको ऐड कर देंगे। सो, ये एरर आना बंद हो जाएगा। सो, अब हम करेंगे ये कि हमारा कुछ टॉपिक बाकी रह गया था, जैसे logical operator, modulus operator, increment and decrement operator. So सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं Modulus Operator को। सो, उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, एक वेरिएबल बना लेते हैं जिसका नाम हम टाइप करेंगे number underscore one and then उसमें हम वैल्यू स्टोर कर देंगे टेन को, ठीक है। अब हम करते ही हैं कि एफ एम टी डॉट इसको हम टाइप करके इसको हम यूज़ कर लेते हैं क्योंकि एरर आना बंद हो जाएगा। और अब हम करते ही है कि इसको एक बार हम यहाँ से रन करते हैं, तो इसको जैसे ही रन करेंगे सो ये देखना यहाँ पे टेन वैल्यू स्टोर हो जाएगा। सो एक काम मैं करता हूँ कि यहाँ पे ये देखो ये दिख रहा है आइकन, इस पर क्लिक करूँगा एंड ये जो टर्मिनल है टर्मिनल को पकड़ के मैं प्रेस कर दूंगा माउस से एंड इसको स्क्रॉल करके यहाँ पे मैं इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूंगा, ठीक है। सो क्या होगा कि ये जो मेरा टर्मिनल है ये इस जगह पे हो गया और एंड अब मैं यहाँ से इसको रन करूँगा। सो देखना ये जो मेरा टेन वैल्यू है ये यहाँ पे प्रिंट होगा। तो इसको क्या करता हूँ थोड़ा सा इंक्रीज कर देता हूँ। सो मेरा यहाँ पे टर्मिनल आ गया। मुझे ये करना था, आपको करना है तो करो, it's optional hundred percent. So start करते हैं। सो सबसे पहले मॉड्यूलस क्या होता है, सो एक वेरिएबल बना लिए, अब एक और वेरिएबल बनाते हैं जिसका वैल्यू हम यहाँ पे टाइप करते हैं I think four हम यहाँ पे टाइप कर देते और इसका नाम हम नंबर अंडरस्कोर टू टाइप कर देते। अब हम करेंगे ये कि इसको भी कॉपी करते और इसको नंबर अंडरस्कोर टू टाइप कर देंगे एंड then अब हम इसको रन करेंगे। सो यहाँ पे क्या हो रहा है, I think I don't know, run इसको करते हैं। सो यहाँ पे देखना ये पहले टेन प्रिंट होगा एंड then उसके बाद ये फोर प्रिंट हो रहा है हो रहा है। सो अब हम करेंगे ये कि Modulus Operator इस पे यूज़ करेंगे। सो सबसे पहले करते ये हैं कि यहाँ पे एक और प्रिंट एल एन टाइप कर देते हैं, F M T dot print L N हम यहाँ पे टाइप करते हैं, Modulus Operator हम यूज़ करते हैं। सो सबसे पहले हम यहाँ पे कर देंगे number one type and then space देंगे, यहाँ पे हम परसेंटेज साइन इंटर कर देंगे और यहाँ पे नंबर टू टाइप कर देंगे।
ठीक है। सो यहाँ पे क्या किया कि एक वेरिएबल नंबर वन पे हम Modulus Operator लगा दिए और उसके बाद हम वेरिएबल नंबर टू यहाँ पे टाइप कर दिए एंड then हम इसको रन करेंगे। तो यहाँ पे देखना ये टू यहाँ पे हमारा वैल्यू आ गया, आउटपुट हमारे यहाँ पे टू आ रहा है। सो ये हो क्या रहा है, सो इतना समझो कि ये जो Modulus Operator होता है ना, ये हमें रिमाइंडर देता और कुछ नहीं होता। यहाँ पे हो ये रहा है कि नंबर वन है ना, नंबर वन को नंबर टू से डिवाइड कर दे रहा है और जो रिमाइंडर बचा है वो हमें ऐसा आउटपुट दे रहा है। मतलब टेन को हम डिवाइड फोर से कर रहे हैं, सो ऑब्वियसली हमारे पास टू रिमाइंडर बचेगा, तो ये यहाँ पे हमारे पास टू आ गया। अगर यहाँ पे हम फोर के बदले थ्री टाइप कर देंगे एंड then अब इसको हम रन करेंगे तो यहाँ पे वन आएगा। तो क्योंकि अगर हम थ्री से डिवाइड करेंगे टेन को तो वन रिमाइंडर बच जाएगा, तो ये हमारा यहाँ पे वन आ रहा है। और अगर हम यहाँ पे हम टाइप टू कर देंगे, वैल्यू टू स्टोर कर देंगे एंड उसके बाद हम यहाँ से इसको रन करेंगे तो ज़ीरो यहाँ पे आउटपुट आएगा। देखो क्यों, क्योंकि टू से टेन कम्प्लीटली डिवाइड हो जाता है और कोई रिमाइंडर बचता नहीं है, इसलिए ये यहाँ पे हमारे पास टू आ रहा है। सो कुछ होता नहीं है, Modulus Operator हमें बस रिमाइंडर देता है। सो यही होता है Modulus Operator. अगला ऑपरेटर है हमारे पास Logical Operator. तो Logical Operator तीन तरह का होता है, ठीक है। तो तीन तरह का Logical Operator होता है। पहला होता है लॉजिकल एंड, दूसरा होता है लॉजिकल और, तीसरा होता है लॉजिकल नॉट. तो समझते हैं। सो, सबसे पहले हम क्या करते हैं, जैसे कि आ, सबसे पहले हम समझते हैं लॉजिकल नॉट को, सबसे इजी होता है। क्या करते हैं, F M T dot print L N करते हैं और उसमें हम यहाँ पे ट्रू टाइप कर देते हैं, ठीक है। और अब हम इसको यहाँ से रन करते हैं। सो ऑब्वियसली ये हमारे यहाँ पे ट्रू आ रहा है। सो, अगर हम यहाँ पे लॉजिकल नॉट टाइप कर देंगे जो कि वन के ऊपर होता है, अगर हम शिफ्ट और वन प्रेस करेंगे तो ये साइन हमारे पास आ जाएगा, तो इसको हम लॉजिकल नॉट बोलते हैं। और अब इसको हम यहाँ से जैसे ही रन करेंगे सो देखना ये हमारा वैल्यू बदल गया, फॉल्स आ गया। हम इसमें स्टोर किए हैं ट्रू, तो पहले लॉजिकल नॉट से पहले हम रन कर रहे थे तो ट्रू का ट्रू प्रिंट हो रहा था, बट अब हम जैसे यहाँ पे लॉजिकल नॉट टाइप कर दिए, यहाँ पे फॉल्स वैल्यू प्रिंट हो गया। इसका मतलब ये है कि जब भी हम यहाँ पे लॉजिकल नॉट लगाते हमारा वैल्यू बदल जाता है। जैसे अगर हम यहाँ पे फॉल्स टाइप कर देंगे, F A L, sorry spelling मेरा बहुत अच्छा है ना इसीलिए देखना पड़ता है, एफ ए एल फॉल्स, ठीक है। सो यहाँ पे हम फॉल्स टाइप कर दिए और उसके पहले हम लॉजिकल नॉट लगा दिए, सो देखना यहाँ पे ट्रू आ जाएगा। क्यों? क्योंकि ये वैल्यू को ही बदल देगा। और जैसे हम यहाँ पे लॉजिकल नॉट को हटा देंगे एंड उसके बाद रन करेंगे, सो देखना ये यहाँ पे वही वैल्यू एज इट इज आ गया। सो इतना याद रखना, जो कि हमारे पास जो लॉजिकल नॉट होता है ऑपरेटर, वो कुछ नहीं करता, वैल्यू को बदल देता है, ट्रू को फॉल्स कर देगा एंड फॉल्स को ट्रू कर देगा। तो ये होता है लॉजिकल नॉट. अब अब बात करते हैं लॉजिकल एंड और लॉजिकल और के बारे में।
सपोज, अ, एक नॉर्मल सा वेरिएबल बनाते हैं F M T dot print L N, okay, and उसके अंदर हम करते हैं one is equals to equals to one, ठीक है। एंड यहाँ पे हम लॉजिकल एंड ऑपरेटर का ये साइन होता है, डबल एंड होता है, और यहाँ पे कर देंगे हम two is equals to equals to two, okay. So ये हम कर दिए। सो देखो हम यहाँ पे कर क्या रहे हैं, प्रिंट एल एन में हम यहाँ पे दो कंपैरिजन ऑपरेटर यूज कर रहे हैं। पहला बोले one is equals to equals to one और दूसरा बोले two is equals to equals to two. तो हमको पता है कि वन वन के बराबर होता है, टू टू के बराबर होता है। और अब हम इसको यहाँ से रन करेंगे, सो देखना यहाँ पे, अ, ट्रू आ रहा है। सो इससे पहले काम करते, इससे पहले का जितना भी कोड है उसको एक बार कमेंट करते हैं शॉर्टकट से, स-, अ, ठीक है। शॉर्टकट से इसको हम कमेंट कर दिए और क्या करते इसको एक बार डिलीट कर देते एंड then फिर से यहाँ पे कोड को रन करते। सो देखना ये यहाँ पे ट्रू आ गया। क्यों ट्रू यहाँ पे आया? क्योंकि वन वन के भी बराबर होता है, टू टू के बराबर होता है। बट अगर हम यहाँ पे कर देंगे two is equals to equals to three और उसके बाद हम रन करेंगे तो देखना यहाँ पे फॉल्स आ गया। क्यों? क्योंकि यहाँ पे one is equals to equals to one होता है, हमें पता है, but two is equals to three नहीं होता। मतलब कि हम यहाँ पे दो स्टेटमेंट दिए। पहला स्टेटमेंट ये है कि मेरा जो वैल्यू वन है वन के बराबर होता है। दूसरा जो स्टेटमेंट है वो हमारा है कि टू मेरा थ्री के बराबर है, जो कि गलत है। दो स्टेटमेंट दिए, पहला स्टेटमेंट हमारा सही है, दूसरा स्टेटमेंट हमारा गलत है। सो जैसे हम इसको रन करते हैं यहाँ पे फॉल्स आ गया। इसका मतलब ये हुआ कि हम यहाँ पे जितना भी स्टेटमेंट दे रहे हैं, जैसे दो है तो दो में से अगर मेरा दोनों स्टेटमेंट सही है, अगर यहाँ पे हम टू टाइप कर दे, इसका मतलब ये है कि मेरा जो दोनों स्टेटमेंट दिए one is equals to equals to one and two is equals to equals to two, इसका मतलब ये हुआ कि मेरा दोनों स्टेटमेंट ट्रू है। तो दोनों स्टेटमेंट अगर मेरा ट्रू होगा तो यहाँ पे जो मेरा वैल्यू आएगा वो मेरा ट्रू होगा। बट अगर दोनों में से कोई एक स्टेटमेंट मेरा रॉन्ग हो जाता है जो कि फॉल्स होगा, जैसे ये ट्रू है one is equals to one और two is equals to three, ये मेरा फॉल्स है। सो अब इसको रन करेंगे तो ये फॉल्स आएगा। क्यों? क्योंकि दो कंडीशन में से, दो स्टेटमेंट में से मेरा एक सही और एक गलत है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम चाहते हैं कि हमारा जो दोनों स्टेटमेंट से हमारा ओवरऑल आंसर ट्रू आए तो हमें यहाँ पे दोनों स्टेटमेंट को हमें करेक्ट करना होगा, तभी हमारा यहाँ पे ट्रू आएगा। बट अगर हम इसी तरह को एक और वेरिएबल बनाते और इसको हम कमेंट कर देते, ठीक है, हम करते ये हैं कि यहाँ पे हम क्या करते, लॉजिकल और लगा देते। उसका शॉर्टकट होता है, अम, क्या होता है शॉर्टकट, कुछ नहीं, शिफ्ट प्रेस करेंगे और जो हमारा यहाँ पे जो बैकस्लैश है शिफ्ट के ऊपर वाला उसको दो बार प्रेस कर देंगे तो लॉजिकल और बन गया, ठीक है। अब इसको हम रन करते हैं। सो इसमें छोटा सा डिफरेंस यही होता है कि यहाँ तो ट्रू का ट्रू ही आएगा क्योंकि दोनों कंडीशन ट्रू है। बट अगर हम यहाँ पे ये जो स्टेटमेंट है सो गलत कर दिए, एक हमारा ट्रू है one is equals to one जो पहला ट्रू है, दूसरा जो स्टेटमेंट है two is equal to three, ये रॉन्ग है। बट उसके बाद भी रन करेंगे तो देखना ये ट्रू ही आएगा। क्यों? ये बेसिक सा डिफरेंस ये होता है कि अगर हम लॉजिकल और लगा दिए, यहाँ पे यूज़ कर लिया ऑपरेटर, तो दो जितना भी हम कंडीशन दे रहे हैं, जैसे यहाँ पे ट्रू है, दो, दो है, सॉरी दो से ज़्यादा भी दे दी और हमारा सिर्फ एक कंडीशन भी ट्रू है, तो ओवरऑल आंसर मेरा ट्रू में आ जाएगा, ठीक है। बट अगर हम लॉजिकल एंड लगा रहे हैं तो हमारे पास जितना भी स्टेटमेंट है वो हमारा ओ, आ, सही ट्रू होना चाहिए, तभी ओवरऑल आंसर हमारा ट्रू आएगा। सो समझ गया, लॉजिकल नॉट का हेल्प से हम वैल्यू को चेंज कर सकते हैं, पलट सकते हैं, ट्रू का फॉल्स और फॉल्स का ट्रू कर देंगे। यहाँ पे लॉजिकल एंड का हेल्प से अगर हमें ओवरऑल आंसर ट्रू चाहिए तो हमारा हमारे पास जितना भी स्टेटमेंट है वो सब ट्रू होना चाहिए। बट लॉजिकल और के हेल्प से हमारे पास जितना भी स्टेटमेंट है उसमें से अगर सिर्फ एक स्टेटमेंट भी ट्रू है तो ओवर ओवरऑल आंसर हमारा यहाँ पे ट्रू आ जाएगा। तो ये होता है हमारा logical operator. So logical operator भी हम डिस्कस कर चुके हैं। सो लास्ट ऑपरेटर हमारा डिस्कस करना बाकी है, वो है Increment और Decrement Operator. सो बस इतना याद रखो, इसको डिलीट पहले कोड को यहाँ से करते हैं एंड बस इतना याद रखो कि Increment का मतलब क्या होता है, बढ़ना, Decrement का मतलब क्या होता है, घटना। I think पता भी होगा। सो, इसको एक इजी से एग्जांपल से समझते हैं। एक वेरिएबल बनाते हैं जिसका num underscore one name type कर देंगे और उसमें वन वैल्यू स्टोर कर देंगे, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसको हम प्रिंट करके देखते हैं, ठीक है। अगर हम प्रिंट करेंगे इसमें num one num underscore one type करके एंड इसके बाद इसको रन करेंगे, सो देखना यहाँ पे ये ट्रू और वन प्रिंट होगा। सो इसको कमेंट कर देते कर देते हैं एंड अब इसको यहाँ से रन करते हैं। सो देखना ये यहाँ पे वन प्रिंट हो रहा है, ठीक है, क्योंकि हम इस वेरिएबल में वन वैल्यू को स्टोर किए। अब हम करेंगे ये कि यहाँ पे हम यहाँ पे टाइप कर देंगे नम वन, फिर यहाँ पे हम Increment Operator का साइन यहाँ पे टाइप कर देंगे जो कि होता है दो को प्लस प्लस वेरिएबल के बाद। अब हम करेंगे ये कि अब इसको हम प्रिंट कर देंगे F M T dot print L N और इसमें हम नम अंडर स्कोर वन टाइप कर देंगे एंड then अब हम यहाँ से इसको रन करेंगे। सो, देखना ये यहाँ पे टू वैल्यू हो गया, पहले वैल्यू हमारा वन था उसको यूज़ किया एंड अब हम क्या किया कि यहाँ पे Increment Operator का हेल्प से वेरिएबल टाइप किए, वहाँ पे Increment Operator लगा दिए एंड उसके बाद इसको यूज़ किए तो एक वैल्यू से Increment हो गया। अगेन अगर हम सेम स्टेप को एक बार और रिपीट करेंगे, क्या करेंगे, एक बार और वेरिएबल बना देंगे, उसको Increment करेंगे एंड then उसको यूज़ करेंगे। सो एक वन से और ये वैल्यू हमारा Increment हो जाएगा। सो यहाँ पे इसको रन करेंगे, सो देखना ये वैल्यू यहाँ पे थ्री आ गया। पहले वन प्रिंट हुआ जो कि नॉर्मल है, फिर Increment करके यहाँ पे हम एक बार और इसको प्रिंट किए तो टू प्रिंट हुआ एंड then एक बार और उसको Increment किए ये वैल्यू यहाँ पे थ्री हो गया। सो यहाँ पे इसका मतलब यही होता, जो Increment Operator होता है उसको हम सिर्फ Increment करने के लिए यूज़ कर सकते करते हैं। उसका काम ही यही होता है कि एक वैल्यू उसमें Increment कर देना, ठीक है। अगर हमको एक वैल्यू Increment करना हो तो हम सिंपली Increment Operator यूज़ करेंगे। सो इस तरह से हम Increment कर सकते हैं, ओके। बट Decrement Operator भी कुछ इसी तरह होता है। सो क्या करते हैं, पहले तो हम इसको कॉपी कर लेते हैं कॉपी करने के बाद इसको हम कमेंट कर देते हैं, ठीक है। सो कमेंट कर देते हैं। यहाँ पे हम इसको डिक्रीमेंट operator लगा देंगे। यहाँ पे हम टाइप कर देते हैं टेन एंड then हम इसको रन करेंगे। सो यहाँ पे देखना पहले टेन इलेवन ट्वेल्व प्रिंट हो गया, पहले यहाँ पे वैल्यू टेन था, फिर Increment हो गया, यहाँ पे ये इलेवन हो गया, फिर यहाँ पे Increment होने के बाद ये ट्वेल्व हो गया। सो अब हम करेंगे ये कि यहाँ पे डिक्रीमेंट operator टाइप करेंगे। सो यहाँ पे हम डिक्रीमेंट operator माइनस माइनस का दो साइन होता है, तो जैसे Increment में प्लस प्लस का दो साइन था, उसी तरह डिक्रीमेंट में माइनस माइनस का टू साइन था। यहाँ पे टाइप कर दिए डिक्रीमेंट operator एंड then अब इसको हम यहाँ से रन करें। सो पहले तो हमारा यहाँ पे वैल्यू टेन था, तो टेन का as it is ten print हो गया। एंड then हम क्या किए कि यहाँ पे एक वैल्यू से इसको हम घटा दिए, टेन में से एक वैल्यू हम माइनस कर दिए तो नाइन हो गया। एंड उसके बाद क्या किए, यहाँ तो मेरा नम वैल्यू, नम का जो वैल्यू है वो टेन से बाद नाइन आ चुका था। अब हम यहाँ पे कर ये रहे हैं कि नाइन में से भी एक वैल्यू घटा दे रहे हैं, तो यहाँ पे वैल्यू हमारा एट आ गया। सो यही होता है डिक्रीमेंट operator. डिक्रीमेंट operator क्या होता है, जिसमें एक से वैल्यू हम घटा दें। Increment operator क्या होता है, जिसमें एक से वैल्यू हम इंक्रीज कर दें। सो यही होता है बचा हुआ पार्ट operator का। हम समझ रहे कि Logical Operator क्या होता है, हमें आ, तीन तरह का Logical Operator होता है, हम समझ चुके हैं। हम Modulus Operator समझ चुके हैं, हमें रिमाइंडर रिटर्न करता है, लौटाता है। Increment operator समझ चुके हैं, एक वैल्यू इंक्रीज करके देता है। डिक्रीमेंट operator समझ चुके हैं, एक वैल्यू घटा करके देता है। सो यही होता है Increment और Decrement operator, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ होगा, इस कोड का डाउनलोड कर लेना। एंड बहुत मेहनत से भाई नोट्स बना हुआ है, देख लो यहाँ पे ये, और देखो ये नोट्स इसमें अच्छा से लिखा हुआ है, इसको भी डाउनलोड कर लेना, इसमें लिखा हुआ है। और SOURCE CODE का भी लिंक दिया होगा, नोट्स का भी लिंक दिया होगा। So thanks for watching my.